आप सभी को मेरा नमस्कार आज हम उरत दाल की कड़ी बनाने चल नहीं है तो यह उरत दाल हमने लिया है देखका टोरी इसको चार-पाच घंटे हम भीगा लिये थे और धूल लिये हैं अब इसको मिक्षी जामें पीछने चल लहें हैं इसको में पलत के पीश लिए है कि यह तो निकाल लिए है इसको भूल बना के तयार कर लेते हैं इधर ईदर बारा पीसा हुआ है इस वह इसका हम भूल बना रहे हैं इसका यह मसाला पीसे हैं इसमें हम लासुन और मिर्चा द्रग पीसे हैं एक छोटा चमच हम थल्दी मिला रहे हैं एक छोटा चमच हम मिला रहे हैं जीरा पाउडर है हमारा एक चोटा चम्मच हमारा सब्जी मिसाला थोड़ा सा अधा चोटा चम्मच मीर्चा पाउडर डाल रहे हैं सभी मिसाला को घुल बना ले रहे हैं हम यह कडाही रख दिये हैं तो हमारी गरम हो गई है इसमें हम सरसो का तेल डाल दिये हैं तेल गरम हो गया है तो इसमें हम जीरे डाल रहे हैं और यह हमारा मेथी दाना है इसमें बार एक कटा हुआ प्यास डाल दे रहे हैं इसमें तेज़ पता डाल दी हैं दो तीन अब हम मसाला डाल देते हैं दिनी आज में इसको भूझ रहे हैं मसाला अच्छे से पख जाए तक हम इसमें जुरब दाल डालेंगे यह हम घोल बनाए है उरत दाल का इसको चल रहे हैं डालने जो हम तीस के घोल बाद प्यार किये थो इसको हम डाल के धिमियाच में इसको मैसे में चलाते रहेंगे यह पानी मॉल डाल दिये हैं इसमें नमक डाल देते हैं इसको धीमियाच में रख देते हैं पकता रहे हमारा तब तक हम बड़ा बना लेते हैं कड़ी में बादा डालने के लिए मुरद डाल रखे थे तो इसमें प्याज हलका से डाल दिये हैं और यह जीरा है दर बड़ा कुटा हुगा लाल मिर्च है नमक और हल्दी यह मिला लिए हैं तो इसका अब हम बड़ा बनाने चले हैं इस तरीके से बनाएंगे इधर हम बड़ा बना रहे हैं यह हमारा बन रहा है अलट दे रहे हैं इसको उस तरह हम कड़ी रख दिये हैं धीमियास में पक रही है तब तक बड़ा भी रेडियो जाता है अई यह इसमें हम बारा डाल दे रहें हैं पक रहा है तब तक हम तार्ळका तयार कर लेते हैं यह तड़का लगाने कड़ी में तो यह सरसोत तेल डाल दीए है इसमें राई डाल दीए है और यह हमारा करीपता है दो तिन यह हम इसमें सुर्खा लाल मेंचे डो डाल दे रहे हैं और सबसे जरूरी चीज है हींग डालना सबसे जरूरी है इसमें तड़का हमारा हो गया है तो इसमें डाल दे रहे हैं यह देख लीजिएगा यह कड़ी हमारी बन गई है यह दल कड़ी बन के रेडी हो गई है देख लीजिए कितनी सवाधिष्ट है तो खानें कितनी सवाधिष्ट होगी यह आप लोग बताईएगा कैसा लगा हमारा तरीका अगर हमारा तरीका पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक सेर सब्सक्राइब करिएगा सभी भाई बहन को नमस्कार